जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। दोस्तों, शिक्षक नियोजन से जुड़ी एक अपडेट निकल के आ रही है जो कि इस वीडियो के माध्यम से यहाँ पर देखने वाले हैं, जो कि आज का ही ये न्यूज़पेपर है। इसमें देख सकते हैं, इसका यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, शिक्षक नियोजन प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन प्रक्रिया विभागीय कारणों से लंबित है। शिक्षकों की कमी, गुणवत्ता शिक्षा देने में बाधक। और ये देख सकते हैं शिक्षक नियोजन में प्रक्रिया में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। क्या कुछ अपडेट आया है सारा इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। साथ में दोस्तों आज जो है कुछ इस तरह के अपडेट आ रही है और जैसा कि प्राथमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा जो है एक लेटर जारी किया गया है जिसमें निगरानी जांच में फंसे एक लाख से अधिक शिक्षकों का जो है पंद्रह तक अपलोड करने का अल्टीमेट दिया गया है, जो कि प्राथमिक शिक्षा निदेशक के द्वारा। और इस प्रक्रिया में जो है चौरानवे हज़ार अभ्यर्थियों को भी गुजरना पड़ेगा, यानी जितने भी बहाली होगी इसी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे फर्जी अभ्यर्थी भी इसमें शामिल हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं क्या कुछ अपडेट आ रहा है, सारा इस वीडियो के माध्यम से आपको देने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऐसे ही अपडेट जो है लगातार मैं आप लोग के बीच देना चाहता हूं और आगे भी देता रहूँगा। और दोस्तों आपको बता दूं, कल जो है उत्तर प्रदेश में जो है शिक्षक भर्ती ऑनलाइन को लेकर जो है अभ्यर्थी Twitter कैंपेन चला रहे थे, देख सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों उसी आज जो है बिहार में, यानी आज जो है चौरानवे हज़ार शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए आज जो है, तो दोस्तों आज जो है आप तैयार रहिए, कुछ ही बाद जो है Twitter पर महासंग्राम होने वाला है, यानी Twitter बार होने वाला है, क्योंकि हम लोग इस समय कहीं जा नहीं सकते हैं। बहुत सारा अभ्यर्थियों का कहना है कि सर Twitter क्या होता है, तो Twitter जो एक सोशल प्लेटफॉर्म है, आप अपनी बातों को जो है सरकार तक पहुंचा सकते हैं। जिस तरह जो है Facebook है उस तरह इसमें जो है आप अधिकारी को टैग करके इसमें जो है आप अपनी बातों को रख सकते हैं। तो आज का जो है Twitter कैंपेन है वो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि पीड़ित बिहार शिक्षक अभ्यर्थी। जी हाँ दोस्तों, पीड़ित बिहार शिक्षक अभ्यर्थी ये हैशटैग आज चलाया जाएगा। कुछ ही देर बाद जो है ये पूरा इंडिया में ट्रेंड होना चाहिए, उस तब तक हम लोग को रुकना नहीं है। तो दोस्तों आज जो है पेपर के माध्यम से एक अपडेट यहाँ पर निकल के आई है जो कि समस्तीपुर से है। मैं पेपर का डेट भी यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर बारह पाँच दो हज़ार बीस और इसमें इसमें लिख, लिखा हुआ यहाँ पर देख सकते हैं, शिक्षकों की कमी गुणवत्ता शिक्षा देने में देने में बाधक। और ये समस्तीपुर से आ रहा है। और इसमें दोस्तों बहुत सारा अभ्यर्थियों का कमेंट आता है कि ये बहाली जो है रद्द हो जाएगी, ये बहाली फिर से ऑनलाइन तरीके से होगी। तो दोस्तों मैं आपको हर एक बार वीडियो में, हर एक वीडियो में आप लोग से मैं कहा हूँ कि ये बहाली जो है फिर से आवेदन नहीं किया जाएगा, और आपको ये भी बता दूँ कि ये बहाली जो है रद्द रद्द नहीं होगी। बहुत सारे यूट्यूब चैनल इस इस तरह का भ्रांति फैला रहे हैं कि ये बहाली जो है रद्द नहीं, रद्द हो जाएगा। तो दोस्तों ये बहाली जो है रद्द नहीं होगा, ये बहाली थोड़ी सी डिले है क्योंकि अभी हाईकोर्ट जो है बंद है। तो हम लोग अपनी बात को जो है Twitter पर ही अपनी बात को रख सकते हैं, अपनी बातों को पहुँचा सकते हैं, अपनी बातों को मीडिया पर ला सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये बहाली जो है रद्द रद्द नहीं होगी, थोड़ी सी आपको दिक्कतें झेलनी पड़ रही है, लेकिन दोस्तों आपको इसमें बहुत जल्द आपको मिल मिल सकता है। जैसे ही जो है मामला थोड़ा सा कोरोना काल में अभी कोर्ट वोर्ट बंद है, शिक्षा विभाग यानी काम जो है धीमी हो रहा है, जैसे ही दोस्तों ये जो है स्थिर होती है आपकी बहाली संपूर्ण हो जाएगी। आप लोग ये पॉजिटिव मान के रहिए। और दोस्तों एसटीटी में जो है यह सेंट्रलाइज तरीके से यहाँ पर बदलाव होने जा रहा है, यानी एसटीटी में जो है सेंट्रलाइज तरीके से ये बहाली होगी। और इसमें आ, आ, अगला प्रोसेस जो होगा चौरानवे हज़ार में, वो जो है एनआईसी पर एक वेब पोर्टल तैयार किया गया है, जो कि प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने कल एक लेटर जारी किया गया था। नियोजित शिक्षकों को जिस तरह हो रहा है उसी प्रकार इसमें भी होगा। आइए इस न्यूज़ पेपर में क्या लिखा है पढ़ते हैं और इस खबर को हम लोग विश्लेषित करते हैं। इसमें लिखा है कि प्रारंभिक से लेकर उच्च माध्यमिक विद्यालय में शिक्षकों की कमी गुणवत्ता शिक्षा देने में बाधक बढ़ रही है। इस बाधक को दूर करने के उद्देश्य में शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया शुरू की गई थी, लेकिन छठे चरण नियोजन के तहत प्राथमिक और माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया विभाग कारणों से लंबित पड़ी है। वर्ष 2019 में शिक्षक नियोजन प्रक्रिया शुरू हुई थी और दोनों तरफ दोन, दोनों तरह के पद के लिए आवेदन लेने की प्रक्रिया काफ़ी पहले ही खत्म हो चुकी है, लेकिन विभिन्न मामलों में पटना हाईकोर्ट के दिशा निर्देश और कई बार नियोजन प्रक्रिया पर स्टे लगने के बाद जब नियोजन से संबंधित गतिरोध दूर हुई तो मेधा सूची के चक्कर में फंसे नियोजन इकाई की प्रक्रिया में देरी कर दी। वही माध्यमिक शिक्षक नियोजन की काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी करने के बाद गतिरोध जो है उत्पन्न हुई और मामला हाईकोर्ट में। और दोस्तों अब जो है ये चौरानवे हज़ार के लिए अब काउंसलिंग लेटर जारी होने ही वाला था, तब तक जो एक ब्लाइंड फेडरेशन केस आ जाता है जिसका निपटारा जो है अभी तक विभाग ने कहा था पाँच अप्रैल, फिर भी अब नहीं कराया, यानी विभाग यहाँ कहीं ना कहीं जो है विभाग भी इसमें दोषी है। आप लोग का क्या राय है कमेंट में ज़रूरी अपना बताना। आप यहाँ पर कमेंट आगे यहाँ पर कहना है कि मामला हाईकोर्ट में एक तरफ शिक्षक अभ्यर्थी बिहार सरकार और शिक्षा विभाग की मंशा पर सवाल खड़े कर रहे हैं, दूसरी तरफ विभिन्न मामलों को लेकर शिक्षक अभ्यर्थी पटना हाईकोर्ट में याचिका दायर कर रहे हैं, जिसके कारण छठे चरण के नियोजन प्रक्रिया पर ग्रहण खत्म होता नहीं दिख रहा है। शिक्षक अभ्यर्थियों का कहना है कि इस विभाग का कोई भी काम बिना कोर्ट जाए नहीं होता है, यह जो अभ्यर्थियों का कहना है। आगे कहना है कि वही माध्यमिक शिक्षक अभ्यर्थी विवेक कुमार ने बताया कि एक तरफ हम लोग आवेदन करने के बाद भी नियोजन पत्र के लिए टकटकी लगाए बैठे हैं, दूसरी तरफ सरकार सेवानिवृत्त शिक्षकों को रखने की बात कर रही है। डेढ़ साल का माम, मामला जो है लंबित है। माध्यमिक शिक्षक पात्रता 2019 यहाँ पर देख सकते हैं, 19 का नोटिफिकेशन सितंबर 2019 में जारी हुआ था। इसकी ऑफलाइन परीक्षा 28 जनवरी 2020 को हुई। इसी परीक्षा में चार केंद्रों पर आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न पूछे जाने पर हंगामा हुआ था। हंगामा करने के बाद छात्रों ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की। इसी बीच अनियमितता पाए जाने पर परीक्षा रद्द कर दी। तब बिहार बोर्ड ने सितंबर 2020 में ऑनलाइन परीक्षा इसमें आउट ऑफ सिलेबस का आरोप लगाते हुए कुछ छात्रों ने याचिका दायर की और तब हाईकोर्ट 26 नवंबर 2020 को रिजल्ट जारी करने पर रोक लगा दी। बाद में बाद के दिनों में सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने ऑनलाइन परीक्षा को सही करार दिया और रिजल्ट जारी करने का निर्देश दिया। फिर कोरोना संक्रमण के बढ़ते प्रो, प्रकोप और पंचायत चुनाव के जाल में नियोजन प्रक्रिया फंस गई है और अभी का जस का तसी है जब तक ब्लाइंड फेडरेशन केस का मेंशन ही नहीं हो जाता, क्योंकि 17 तारीख को जो है कोर्ट खुल रहा है और उम्मीद जताई जा रही है कि 17 तारीख के बाद ये सुनवाई हो जाती है। जैसे ही स्थिति समान रहती है आपको अपडेट दी जाएगी क्या कुछ होगा। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में अब जो है बड़ा बदलाव होने जा रहा है। अब दोस्तों इसमें किसमें बदलाव होने होने वाला है, बहुत सारा अभ्यर्थियों का comment आता है कि चौरानवे हज़ार में है, तो चौरानवे हज़ार में दोस्तों नहीं है, क्योंकि इसमें अब जो है सब कुछ हो गया है। मेरिट जो है 99.5 प्रतिशत जो है निकल गया है सभी मेरिट लिस्ट। अब जो है इसमें सिर्फ काउंसलिंग करके ज्वाइनिंग लेटर देना है। अब बात करते हैं इसमें जो बदलाव होगा वो जो है एसटीटी अभ्यर्थियों में बदलाव होगा, क्योंकि इसका तीन विषय का जो है रिजल्ट इसी माह तक आने की उम्मीद है। और यहाँ पर शिक्षा विभाग जो इसमें पूरी तरह से जो है बदलाव करने की तैयारी कर रही है। तो दोस्तों इसमें बदलाव होगा ना कि चौरानवे हज़ार, चौरानवे हज़ार में बदलाव होगा वो एनआईसी पोर्टल पर ऑनलाइन के माध्यम से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, यही सिर्फ बदलाव होने जा रहा है। अब बात करते हैं इसमें विभाग, शिक्षा विभाग परीक्षा नियोजन प्रक्रिया में पूरी तरह बदलाव करने जा रही है। इससे आवेदन से लेकर मेरिट लिस्ट तक पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। साथ में अभ्यर्थियों की सारी परेशानी भी दूर की जाएगी। शिक्षा विभाग के अनुसार अब तक जिस तरह शिक्षक नियोजन होता है होता आ रहा है उसमें पंचायत स्तर से लेकर जिला स्तर तक तमाम तरह की शिकायतें आ रही है, जिसमें प्रमुख तौर से मेरिट लिस्ट बनाने में गड़बड़ी और नियम नियोजन समय बरतने अनियमितता प्रमुख है। फर्जी सर्टिफिकेट को लेकर सवाल खड़े हैं। सातवें चरण में शिक्षक बहाली प्रक्रिया में पूरी तरह ऑनलाइन प्रक्रिया अपनाई जाएगी। इसके तहत न सिर्फ़ आवेदन ऑफलाइन लिए जाएँगे, जबकि अभ्यर्थियों के मेरिट लिस्ट भी ऑनलाइन तैयार तैयार किया जाएगा। और इसमें एक बड़ा फ़ायदा अभ्यर्थियों को भी होगा, जिसमें सेंट्रलाइज आवेदन के कारण सभी जगह आवेदन नहीं जमा करना पड़ेगा। इससे समय और पैसे की बर्बादी नहीं होगी, जिस तरह चौरानवे हज़ार अभ्यर्थियों में पैसे की बर्बादी हुई थी और हर एक नियोजन इकाई पर जा जाकर जो है फॉर्म जमा और बहुत सारे जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। लेकिन अब जो है, जो सैंतीस हज़ार में बहाली होने जा रही है, उसमें जो है सेंट्रलाइज तरीके से किया जाएगा आपकी मेरिट लिस्ट और जो है आगे की जो ऑनलाइन प्रोसेस होगी, सारी जो है ऑनलाइन तरीके से किया जाएगा। यहाँ पर आगे कहना है कि पैसे की बर्बादी नहीं होगी, साथ ही आवेदन की प्रक्रिया फुल प्रूफ होगी। यही नहीं, जब मेरिट लिस्ट ऑनलाइन तैयार होगी तो अभ्यर्थियों का सर्टिफिकेट भी सेंट्रलाइज तरीके से शिक्षा विभाग के पास होगा। गड़बड़ी का सजा मतलब आकांक्षा नहीं रहेगा। तब तक फ्री एंड फेयर तरीके से शिक्षक बहाली प्रक्रिया पूरी हो सकेगी। तो दोस्तों, इस आपके सामने मैंने अपडेट दिखाया, ये आज का करंट अपडेट है। और आपको दोस्तों बता दूँ, कुछ ही देर बाद जो है Twitter पर सभी अभ्यर्थी जो है Twitter अभियान चलने वाला है, पीड़ित बिहार शिक्षक अभ्यर्थी, आप इसमें ज़रूर पार्टिसिपेट लीजिए। तो इस अपडेट में दोस्तों फिलहाल जो भी अपडेट आता है आपके सामने लाने का प्रयास करता हूं और जो भी करंट अपडेट आता है बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित आपके सामने लाने का प्रयास करता हूं। तो इस अपडेट में दोस्तों फिलहाल इतना ही। आज जो है Twitter कैंपेन पर भाग लीजिए और अपनी ताकत को दिखाइए। और शिक्षक अभ्यर्थी एकजुट हो गए हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि बहाली जो है जल्द से जल्द हो। तो आज जो है Twitter कैंपेन देख सकते हैं, Twitter कैंपेन जो है शुरू हो गया है। 10 बजे से ये पूरी तरह से जो है शुरू हो जाएगा, तो आप तैयार रहिए मोबाइल चार्ज करते हुए।